असलों अलेकूम, उमीद करती हूं कि आप सब खेरेसे होंगे, चलिए मैं आज सहरी की पकाने की तयारी करें हूं, माशाला से मेरी ताजुब की नमाज भी हो चुकी है, अब मैं पकाने की तयारी कर रही हूं, ये चुक्के की बादी, अमबडे की बादी धोके साफ करके रख हूं, ये अद्रक लेसन का पेस्ट है, ये तेल है, ये नमक है, ये हल्दी, ये हरी मिर्ची, चलिए मैं जट पड बना लूँगी, सहरी में टाइम बहुत कम रहता है न, आप लोग देख चकते हैं, लिस्ट मेर माने लगे, ये मेरा गोश का पानी भुने लिए बाद आप पानी दा रही हूं गोश करने के लिए, अब ये दो सीटी पर उताब लूँगी, माने लिए बाद देख सकते हैं, ये मेरा गोश और हरी मिच्छी तरीके भुने गई है, अब मैं ये सोया दा रही हूं, अब मैं ये दाल रही हूं, अब मैं इसमें पानी ने मिलोंगी, पानी बहुत छोड़ता है भाजी में, अब मैं दो सीटी लगा लूँगी, देख सकते हैं, उदर मेरी भाजी गले तक मैं ये चाउल मत के रख ली हूं, ये चार पानी से जो के साफ करके रख ली हूं, अब मेरा मन नहीं बो रहा था रोटी खाने के लिए इसलिए मैं चावल बना रही हूँ मासला मासला को देख सकते हैं मेरी भाजी टमाटे अच्छी तरीके से गल चुके है अब मैं इसको घोट लोंगी मैं ये नमक दर लोंगी अमे इसको अच्छी तरीके से ऐसी घोट लोंगी आपको घोटे बत लोंगी मासला मासला आप लोग देख सकते हैं इधर मेरा खाना भी पक चुका है मासला मासला आप लोग देख सकते हैं इधर मेरी भाजी भी तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं इधर मैं सैरी की तैयारी कर लोगी, आप लगों को बढ़ लोगी अम छुला बन कर रहे हैं माशालल्माशालल्लigh आप लोग देख सकते हैं, यह बट्टा सालन है, रात में बनाई थी, बट गया तो मैं सैरी कने के लिए थोढ़ाई थी यह थुक्य की भजी अमबड़ की भजी है, यह सैरी के लिए बनाई हूँ मैं, यह खाना है, यह डही है, यह थोड़े से अंगूर है, यह सफोटे है, यह केक है, यह लिए मैं अब सैरी कनद शुरू कर रही हूँ, बिस्मिल्ला एर्मानी रही है, मैं खाना खालूंगी, चाह मेरे वीडियो को लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो अगले वीडियो में मिलूंगी मैं आप लोगों के साथ अल्ला हफीज